ये मेरा थोड़ा सा लॉंग वीडियो है आप सभी लोग ध्यान से देख लिजिए ये है गेहूं ये मक्का और ये सब हम लोग के निगरानी में ये सब खेती होता है हम लोग जो बताते हैं उसी कनुसार ये किसान करते हैं और इसमें न तो खरपतवार ना सक दवाई का होता है हम सभी लोग हम सभी किसान मेत्र आज बड़ी बड़ी कमपनी के बहकावे में आकर के हम खरपतवार का उप्योग कर लेते हैं और आपको पता होना चाहिए कि खरपतवार में बहुत सारे ऐसे भी खरपतवार होते हैं जिसमें मेत्र किट निवास करते हैं जो हानी कर करने वाले कीट को नस्ट करते हैं और अगर हम खरपतवार का उपयोग करते हैं तो ऐसे कीट को हम नस्ट कर देते हैं जिसके कारण है कि कीट अधिक से अधिक हमारे फसल के उपर प्रहार करते हैं और फसल को नस्ट करते हैं तो मैं आप सभी किसानमित्रों से निवेदन करूं कि आप सबीर हमारा इस विडियो को देखे और ज्यादा से ज्यादा से झाल करें और आपको अगर कोई दिक्त है प्रीशानी है, फसल को ले करके तो आप हमारे कोमेंट्स भुक्स में клиust करें, हम आपका सहयोग करेंगे आप कहीं से भी हो आप कॉमेंट्स करें अगर आप चाहे तो वहाँ हम आवीशकते हैं क्योंकि मेरा मिशन ही है कि अपने देश को स्वक्ष और स्वस्त बनाना है और इसके लिए सबसे अहम योगदान किसान का ही होगा क्योंकि हमारा देश क्रिशी परधान है और हमारा देश का पावर भी है किसान तो अगर आप सभी लोग हमें सहयोग करेंगे तो जिस दिन हम अपने पावर पे काम करना स्टार्ट करती है उस दिन हमारा देश विकास सिल नहीं विक्सित वनेंगे क्योंकि आज हम अपने पावर पे काम नहीं कर रहे हैं पावन परसेंट लोग इसके अंदर काम करते हैं किरिशिकार से जुड़े होएं तो आप सभी लोग इस वीडियो को देखे एक दुसरे को शेयर करें और अभी मोर्निंग का शमय है बहुत सारे लोग बैट से निकले भी नहीं होंगे और हम सभी लोग किसान मित्र के लिए आ गये है ताकि किसान मित्रों को कोई दिक्कत ना हो वो सभी लोग हमारे निगरानी में काम करते हैं खेती करते हैं हम सभी लोग उसके साथ हमेशा सहयोग के साथ रहते हैं यह आप सभी लोग देख लीजिए यह सारे फसल की हरियाली कभी खतम नहीं होगी और नहीं कभी कोई कीट लगेंगे तो हमारे वीडियो को आप देखते हैं अगर अच्छा लगे मेरा परियास हम चाहते हैं कि मेरा पर करने की बारे में और बहुत सारी जानकारी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़नूर कर लें